बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराने स्वेटर से टोपा बनाना बताएंगे, बहुत ही आसान तरीके से टोपा बनाना बताएंगे। देख सकते हैं ये हमारे पास पुराना स्वेटर है, इसका यूज़ करके हम टोपा बनाएंगे। टोपा हम आस्तीनों से बनाएंगे। आस्तीनें हम इसकी कट कर लेंगे स्वेटर की। यहाँ से आस्तीन कट कर लेंगे मुड्डे के पास से। ऐसे ही हमें दूसरी आस्तीन भी कट करना है। हमें ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सिर्फ आस्तीनों से हमारा टोपा बनकर तैयार हो जाएगा। दोनों आस्तीन कट कर ली है, इसको उल्टा कर लेंगे आस्तीन को और ये साइडों से जो सिलाई लगी हुई है खोल देंगे। दोनों आस्तीनों की सिलाई साइडों से खोल देंगे। देख सकते हैं ये हमने साइडों की सिलाई खोल दी है दोनों आस्तीनों की। दोनों कपड़ों को एक बराबर इस तरीके से रखना है। सारी सिमटनें इसकी निकाल देंगे, अच्छे से इसको बिछाएंगे। एक बार इसको लंबाई में फोल्ड करेंगे इस तरीके से। टोपे की लंबाई हमें चाहिए है पंद्रह इंच। पंद्रह इंच पे हम निशान लगाएंगे। ये टोपा हम बच्चों के लिए बना रहे हैं, ये बच्चों की बिल्कुल फिट आएगा। अगर आपको ये टोपा बड़ों के लिए बनाना है तो बस आपको इतना ही इसमें चेंज करना है। पंद्रह इंच की जगह इसकी लंबाई बीस इंच लेना है और इसमें कोई भी चेंज नहीं करना है। निशान पे कटिंग कर लेंगे। कपड़े की जो चौड़ाई हम ले रहे हैं वो पाँच इंच ले रहे हैं। ये टोपा हम बच्चों के लिए बना रहे हैं, अगर बड़ों के लिए भी बनाएंगे तो चौड़ाई इसकी पाँच इंच ही लेंगे। बड़ों का टोपा बनाने के लिए लंबाई हमें सिर्फ ज़्यादा लेना है और चौड़ाई इतनी ही लेना है और कोई चेंज हमें नहीं करना है। ये हमने पाँच इंच का निशान लगा लिया है। इस निशान को सीधा कर लेंगे। निशान पे कटिंग कर देंगे। कितनी आसानी से देखेंगे आप, टोपा बनकर तैयार हो जाएगा। ज़्यादा इसमें हमारा कपड़ा भी नहीं लगेगा। अब इस कपड़े को बिछा लेंगे। इसकी लंबाई चौड़ाई बता देते हैं। अब इस कपड़े की कितनी है, दस इंच इस कपड़े की चौड़ाई है। इसकी लंबाई पंद्रह इंच ली है हमने। एक बार इसको लंबाई में फोल्ड करेंगे। अब एक बार इसको चौड़ाई में फोल्ड करेंगे इस तरीके से। देख सकते हैं ये इसकी खुली साइड है और ये इसकी बंद साइड है। इंची टेप रखेंगे, हाफ कर देंगे, निशान लगा देंगे। यहाँ से भी इंची टेप रखेंगे, हाफ कर देंगे, निशान लगा देंगे। इन निशानों को मिलाते हुए शेप दे देंगे। गोलाई का शेप देना है हमें, अच्छे से इसका शेप दे। गोलाई में हमें इसका निशान लगाना है। देख सकते हैं जैसा कि थोड़ा करीब से दिखा देते हैं। देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसका निशान लगाया है और निशान पे हमें कटिंग कर देना है।
ये हमने कटिंग कर ली है, अब इसको खोल लेंगे। देख सकते हैं ये हमारे दोनों पीसों की कटिंग हो गई है। एक बार लंबाई में फोल्ड करेंगे इस तरीके से, निशान लगाएंगे, दो इंच लंबाई लेंगे, यहाँ से हाफ इंच लेंगे, इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे। इस निशान पे सिलाई लगाएंगे। अब दूसरी साइड भी ऐसे ही निशान लगा लेंगे। दो इंच इसकी लंबाई लेंगे, हाफ इंच लेते हुए इस निशान को इससे मिला देना है। जैसे हमने उस साइड निशान लगाया वैसे ही हमें सेम तरीके से यहाँ भी निशान लगा लेना है। अब इसके दूसरे वाले पीस पे भी हमें ऐसे ही निशान लगाना है। इस तरीके से कपड़े को लंबाई में फोल्ड कर लेंगे, निशान लगा लेंगे। दूसरी साइड भी ऐसे ही निशान लगाएंगे, बिल्कुल सेम तरीके से जैसे हमने लगाए हैं निशान वैसे ही लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद दोनों पीसों को अलग कर लेंगे। फिर हमें सिलाई लगाना है। इस तरीके से दोनों पीसों को हमें एक साथ सिलाई नहीं लगाना है। इस तरीके से एक पीस को हमने एक बार फोल्ड करा और निशानों पे सिलाई लगा दी। सिलाई लग गई है। अब इसकी कटिंग कर देंगे। दूसरी साइड से भी ऐसे ही कटिंग कर देंगे। दूसरे वाले पीस की भी ऐसे ही कटिंग करेंगे। यहाँ से भी दूसरी साइड से भी कटिंग कर देंगे। ये हमारी कटिंग हो गई है दोनों पीसों की। कपड़े को इस तरीके से बिछाएंगे। देख सकते हैं ये कपड़े की उल्टी साइड है, जिस साइड से हमने सिलाई लगाई है वो साइड है ये, और ये हमने सीधा कपड़ा इस तरीके से बिछा लिया है। अब हम दूसरा कपड़ा इस तरीके से बिछाएंगे। देख सकते हैं कपड़े की उल्टी साइड है जिस पर हमने सिलाई लगाई है, जिस साइड पर सिलाई लगी हुई है, इस तरीके से रखेंगे। निशान लगा दिया है। अब हम यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक इस तरीके से हमें, यहाँ तक हमें सिलाई लगाना है। इतने बीच में हमें सिलाई नहीं लगाना है। जहाँ पर हमने निशान नहीं लगाया है वहां पर हमें सिलाई भी नहीं लगाना है, सिर्फ इतने बीच में हमें सिलाई छोड़ देना है। सिलाई लगाएंगे।
बस हमें यहीं तक सिलाई लगाना है। पूरे में ऐसे ही कट लगा लेंगे, ध्यान रहे सिलाई नहीं कटना चाहिए। इस तरीके से इसके ऊपर इसको रख लेंगे। यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। अब ये जो खुली साइड है यहाँ से इसको पलटकर सीधा कर लेंगे। ये टोपा दोनों साइड से पहन सकते हैं, उल्टी साइड से भी और सीधी साइड से भी, क्योंकि इसकी सिलाई अंदर की साइड चली जाएंगी, कोई भी सिलाई बाहर की साइड नजर नहीं आएगी। दोनों साइड से ये एक साइड लगेगा, कोई भी सिलाई बाहर नहीं दिखाई देगी। अब ये जो इसकी खुली साइड है, इस तरीके से इसको पकड़ते हुए कपड़ा अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे, हाथ की सिलाई लगाएंगे। इसकी सिलाइयाँ बाहर की साइड नजर नहीं आएंगी क्योंकि ये काफी मोटा कपड़ा है। इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे तो सिलाई बाहर की साइड नजर नहीं आएगी। दोनों साइड से अच्छा फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी हो जाएगा। इसको आप किसी भी साइड से लगा सकते हैं, दोनों साइड से ये एक साइड दिखाई देगा। इसको अच्छे से पक्का कर लें, फिर धागा कट कर लें। देख सकते हैं कितनी आसानी से टोपा बनकर रेडी हो गया है और इसकी कोई भी सिलाई बाहर की साइड नजर नहीं आ रही है। इसको पलट कर भी दिखा देते हैं। देख सकते हैं इस साइड से भी इसकी कोई भी सिलाई दिखाई नहीं दे रही है। टोपे को दोनों साइड से पहन सकते हैं।